जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास टेंथ में चैप्टर नंबर टू, अम्ल क्षारक व लवण। तो देखिए, इस चैप्टर में अम्ल क्षारक व लवण, सबसे पहले हम अम्ल की डेफिनेशन पढ़ेंगे कि डेफिनेशन क्या होती है। तो क्या बचाएँगे, अम्ल अंग्रेजी भाषा के एसिड से मिलकर बना होता है। किससे बना होता है? एसिड से, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द एसिडस से हुई थी, जिसका अर्थ क्या होता है? खट्टा। अर्थात हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि जो पदार्थ स्वाद में खट्टे होते हैं क्या कहलाते हैं? अम्ल। ओके, तो क्या बताएँगे, अम्ल को अंग्रेजी भाषा में एसिड कहा जाता है, जिसकी शब्द लैटिन भाषा के एसिडस से हुई, जिसका अर्थ खट्टा होता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो स्वाद में खट्टे होते हैं वो क्या कहलाते हैं? अम्ल। ओके, नेक्स्ट देखिए, अगर नेक्स्ट में देखें अम्लों के गुण, तो क्या बताएँगे, अम्ल के नंबर एक आएँगे भौतिक गुण पे। ओके, तो भौतिक गुण में अगर देखा जाए तो क्या बताएँगे, अम्ल जो होते हैं स्वाद में खट्टे होते हैं, ये नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, ये जलीय विलयन में एच प्लस आयन देते हैं, अर्थात इनके जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जा सकती है। अम्ल जो होते हैं उनके जलीय विलयन में क्या प्रवाहित की जा सकती है? विद्युत धारा। ओके, तो इन्होंने क्या बताया, अम्ल के भौतिक गुण में स्वाद में खट्टे होते हैं, नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं और इनके जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जा सकती है। अब बात आती है अम्ल के रासायनिक गुण। तो रासायनिक गुण में क्या बोलेंगे, ये धातु के साथ क्रिया करके एच टू निष्कासित करता है। जो एच सी एल होता है ये अम्ल है, अगर धातु एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट कराएँ तो क्या निकालता है, A L C L three. तो थ्री का मल्टीपल करेंगे तो क्या बनाएगा, तीन बटे दो एच टू। ओके, तो क्या निष्कासित करता है, हाइड्रोजन निकालता है। और क्या बताया, धातु कार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करके धातु कार्बोनेट या N A two C O three लिख लो, सोडियम कार्बोनेट है, धातु कार्बोनेट के साथ क्रिया करके कौन, एच सी एल क्या निष्कासित कर देता है, सी ओ टू। तो क्या निक बनाएँगे, सी ओ टू अगर निष्कासित करता है तो सीधी सी बात है यहाँ पे दो चीज़ें निकलेंगी, एक तो एन ए सी एल बना देते हैं और एक एच टू ओ बना देते हैं। क्या क्या, अगर N A two C O three की रिएक्शन कराते हैं एच सी एल के साथ में तो बनेगा एन ए सी एल और H two O plus C O two. Valency करनी है और बैलेंसी अपनी ट्राई करिएगा, ठीक है।
फिर क्या बताया, कुछ धातु ऑक्साइड अम्ल के साथ अपक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। धातु हाइड्रोक्साइड लाइक सोडियम हाइड्रोक्साइड और रिएक्ट कर दो किसके साथ, एच सी एल के साथ। ये धातु हाइड्रोक्साइड है, ये क्या है, एसिड है। रिएक्शन करके ये क्या बनाता है, एन ए सी एल, लवण और जल एच टू ओ फॉर्म करता है। ये लवण तथा जल बनाता है। यही इन्होंने तीन टॉपिक में बताया कि कुछ धातु ऑक्साइड या कुछ धातु ऑक्साइड अम्ल के साथ अपक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। तो हमने धातु हाइड्रोक्साइड लिया है, ये क्या है आपका, धातु हाइड्रोक्साइड है, याद रखिएगा। ओके, मतलब बेसिक नेचर का लिया और एसिडिक नेचर लिया, दोनों को मिला के लवण और जल बनाए। आगे देखिए, अम्ल के अगर स्रोत की बात की जाए तो अम्ल के स्रोत कौन-कौन से होते हैं जहाँ से हमें एसिड फॉर्म होता है, जैसे नींबू हो गया, आपका टमाटर हो गया, अंगूर हो गया। अंगूर में टार्टरिक अम्ल होता है, याद रखिएगा। नींबू में साइट्रिक अम्ल होता है, टमाटर में एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। सिरका जो होता है, जिसे हम लोग छिरका भी बोलते हैं, जिससे अचार रखा जाता है, इसमें एसिटिक एसिड होता है। दूध जो होता है उसमें लैक्टिक अम्ल होता है। इमली जो होती है उसमें टार्टरिक अम्ल होता है। सेब जो होता है उसमें मैलिक एसिड होता है। ये ये नॉर्मल चीज़ें हैं, इन्हें आप याद रखिएगा। ओके, नींबू साइट्रिक अम्ल, टमाटर एस्कॉर्बिक, अंगूर टार्टरिक, सिरका एसिटिक अम्ल, दूध जो होता है लैक्टिक अम्ल होता है। इमली खट्टी होती है ज़्यादा, उसमें टार्टरिक अम्ल होता है। सेब जो होता है उसमें मैलिक एसिड होता है। अम्लों के अगर प्रकार की बात की जाए तो अम्ल मुख्यतः ये नंबर एक प्रबल अम्ल होता है, दुर्बल अम्ल होता है और सांद्र अम्ल होता है और तनु अम्ल। कौन कौन से? प्रबल अम्ल, दुर्बल अम्ल, सांद्र अम्ल और तनु अम्ल। ओके, आगे देखिए, आगे अगर बात की जाए प्रबल अम्ल की तो क्या बोलेंगे? वे अम्ल जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयनित हो जाते हैं, मतलब ऐसे एसिड जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयनित हो जाते हैं। जैसे एच सी एल को अगर आयंस में ब्रेक किया जाए तो टोटली एच प्लस और सी एल माइनस में ब्रेक हो जाता है। तो वे अम्ल जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयनित हो जाते हैं प्रबल अम्ल कहे जाते हैं। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे इन्होंने बताया सल्फ्यूरिक अम्ल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, नाइट्रिक अम्ल है और हाइड्रोब्रोमिक अम्ल आदि जो होते हैं वो प्रबल अम्ल के उदाहरण होते हैं। जैसे कि प्रबल अम्लों में प्रोटॉन त्याग करने की क्षमता ज़्यादा होती है, मतलब प्रबल अम्ल अगर सेकेंड पॉइंट पे बात की जाए तो क्या बताएंगे, प्रबल अम्लों में प्रोटॉन त्याग करने या हाइड्रोजन आयन त्यागने की क्षमता ज़्यादा होती है, अर्थात प्रबल अम्ल संघटक तत्वों के आयनों में विखंडित हो जाते हैं। ओके, आगे देखिए, अगर बात आए दुर्बल अम्ल की तो क्या बताएँगे? वे अम्ल जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयनित नहीं होते हैं, पूर्णतः आयनित नहीं होते हैं, आंशिक रूप से आयनित हुआ करते हैं, दुर्बल अम्ल कहलाते हैं, जैसे कि एसिटिक अम्ल, फार्मिक अम्ल, H two S hydrogen sulphide, ये सभी क्या हैं? दुर्बल अम्ल हैं। जैसे कि एसिटिक अम्ल हो गया आपका, C S three C double O H हो गया, फार्मिक अम्ल, ये नॉर्मली सूत्र याद रखिएगा, कई बार यूज हो जाता है। फार्मिक अम्ल हो गया, हाइड्रोजन सल्फाइड हो गया, एच टू एस, ये सभी कैसे अम्ल हैं? दुर्बल हैं। सभी कैसे हैं? दुर्बल। चूँकि ये आयनित कैसे होते हैं? आंशिक रूप से। कैसे आयनित होते हैं? आंशिक रूप से आयनित होते हैं, आंशिक रूप से आयन होता है, तो आंशिक रूप से होते हैं। अर्थात दुर्बल अम्ल अपने हाइड्रोजन आयन का पूर्णतः त्याग नहीं करते हैं। दुर्बल अम्ल जो होते हैं वह अपने हाइड्रोजन आयन का पूर्णतः त्याग नहीं करते हैं। समान सांद्रता पर दुर्बल अम्लों का पीएच मान प्रबल अम्लों से अधिक होता है। कभी-कभी सामान्य सांद्रता या समान सांद्रता पर दुर्बल अम्लों का पीएच मान जो होता है वो प्रबल अम्लों से बहुत अधिक होता है। नेक्स्ट आता है कि सांद्र अम्ल किसे कहते हैं। जैसे कि सांद्र कॉन्सेंट्रेटेड एसिड की बात कर ली जाती है तो किसे कहता है, है ना। तो सांद्र की जब होती है जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है। सांद्र किसे बोलते हैं? जिसमें अधिक मात्रा में होता है एसिड, जबकि अल्प मात्रा में क्या होता है? जल। मतलब जिसमें कम जल मात्रा में हो, मतलब इसमें क्या हो, अम्ल अधिक हो, अम्ल अधिक हो, ऐसा सोल्यूशन जिसमें अम्ल अधिक हो और जल कम हो, जल कैसा हो? कम हो, तो ये सोल्यूशन क्या कहलाएगा? सांद्र अम्ल। ओके, जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है जबकि जल अल्प मात्रा में या कम मात्रा में होता है। तनु अम्ल किसे बोलते हैं? जिसमें अम्ल अल्प मात्रा में होता है। अम्ल कैसा होता है? अल्प मात्रा में, और जल कैसा होता है? अधिक, उल्टा। जैसे जल कैसा होगा? अधिक होगा, और अम्ल कैसा होगा? कम मात्रा में होगा। तो ये कौन सा सोल्यूशन हो गया? तनु अम्ल हो गया। ओके, आगे देखिए, नेक्स्ट बात आती है क्षारक किसे बोलते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है। क्षारक कौन से होते हैं? ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो स्पर्श करने पर साबुन जैसे लगते हैं, मतलब जिन्हें अगर टच किया जाए तो साबुन की फील लगा देते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? क्षारक। ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो स्पर्श करने पर साबुन जैसे लगते हैं, क्षारक कहलाते हैं। ओके, आगे देखिए, क्षारक के गुण अगर बात की जाए तो क्षारक के गुण क्या क्या पढ़ेंगे? नंबर एक, क्षारक जो होते हैं स्वाद में खट्टे होते हैं। नंबर दो, जो क्षारक होते हैं लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। कैसा कर देते हैं? लाल लिटमस होता है उसे नीला कर देते हैं। नंबर तीसरा पॉइंट, जो क्षारक होते हैं वो जलीय विलयन में ओ एच माइनस आयन देते हैं। जैसे कि एसिड क्या थे, वो एच प्लस आयन देते थे, और जो बेस होते हैं वो जलीय विलयन में ओ एच माइनस आयन देते हैं। क्या कहलाते हैं? क्षार कहलाते हैं। जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं की जा सकती है। इनका जो जलीय विलयन होता है उसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं की जा सकती। जैसे कि क्षार की अगर बात करें, के ओ एच जो है, है ना, ये क्या दे देता है? के प्लस और ओ एच माइनस। अगर ओ एच माइनस दिया तो किसकी भांति वर्क कर रहा है? क्षार के। ओके, जैसे एन ए ओ एच हो गया, अगर रिएक्ट कराओगे तो क्या बनाएगा? N A plus plus O H minus. अगर ओ एच माइनस बन दिया तो क्या है? क्षार है। ओके, आगे देखिए, क्षार के अगर रासायनिक गुण की बात की जाए तो रासायनिक गुण क्या बताएंगे? क्षार धातु के साथ क्रिया करके एच टू मिक्स करता है। क्षार जैसे कि के ओ एच अगर बोल दें, किसके साथ रिएक्शन करा दें? धातु के साथ, धातु लाइक ए एल। क्या बताया? क्षार धातु के साथ क्रिया करके एच टू मिक्स करता है, एन ए के साथ कर दो, एन ए के साथ करो तो क्या बना दो? एच टू मुक्त करना है। क्षार अम्ल ऑक्साइड के साथ क्रिया करके लवण बनाता है, मतलब क्षार धातु के साथ क्रिया करके एच टू मुक्त करता है। क्षार धातु हो और अब क्रिया करा दो उसके साथ, क्या बनाएगा? एच टू मुक्त कर पाएगा। क्षार अम्लीय ऑक्साइड के साथ क्रिया करके लवण बना देता है। ओके, आगे देखिए सूचक क्या होता है? इंडिकेटर। अगर इंडिकेटर की बात की जाए तो सूचक वे पदार्थ होते हैं। नॉर्मली अगर आपसे कोई पूछते हैं कि सूचक किसे कहते हैं तो क्या बताओगे? वे पदार्थ जो सूचना देते हैं। किस चीज़ की सूचना देते हैं? कि अब क्रिया होगी या नहीं होगी, या अपक्रिया के पहले पदार्थ का रंग क्या था, अपक्रिया के बाद पदार्थ का रंग क्या होगा। जैसे कि कोई रिएक्शन है, ये ए से बी हो रही है, इससे पहले रंग क्या था, अपक्रिया के होने से पहले पूर्ण होगी अपक्रिया या नहीं हो, पूर्ण होगी या नहीं होगी, है ना। इसका अगर जो ज्ञान कराता है उसे क्या बोलते हैं? सूचक। तो क्या बताएंगे? सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्लीयता या क्षारीयता की उपस्थित कराता है या दर्शाता है। इनका रंग या गंध अम्लीय और क्षारीय माध्यम में बदल जाता है, इसकी सूचना देता है, या ये अपक्रिया होगी या नहीं होगी इसकी सूचना देता है, सूचक कहलाता है। ओके, मतलब अपक्रिया होगी या नहीं होगी इसका ज्ञान कराता है, सूचक कहलाता है। नॉर्मली अगर पूछा जाए सूचक किसे कहते हैं तो क्या बताएंगे? वे पदार्थ जो सूचना देते हैं कि अपक्रिया होगी या नहीं होगी, सूचक कहलाते हैं। सूचक के अगर प्रकार की बात की जाए तो क्या बताएंगे? वैसे तो सूचक बहुत प्रकार के होते हैं, जैसे कि सूचक को ही संसूचक कहा भी जाता है। तो क्या बोलेंगे? वैसे सूचक तो बहुत प्रकार के होते हैं। नॉर्मली हमारे अगर सिलेबस की बात की जाए तो कुछ इस प्रकार है, जैसे कि आ जाता है आपका प्राकृतिक सूचक। अगर प्राकृतिक सूचक की बात कर रहा है, प्राकृतिक आ गया है इसमें तुम्हारे, तो क्या बताओगे? ऐसे सूचक जो प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त होते हैं। कैसे सूचक? वे सूचक जो प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त होते हैं प्राकृतिक सूचक कहलाते हैं। जैसे आपका लिटमस हो गया, लाल पत्ता गोभी का रस हो गया, हल्दी हो गई, हाइड्रेजिया हो गया, फूल का रस आदि। ये सभी क्या नेचुरल होते हैं, प्रकृति से हमें प्राप्त होते हैं और इसीलिए इन्हें प्राकृतिक सूचक भी कहते हैं। नेक्स्ट आता है लिटमस किसे बोलते हैं। ओके, तो लिटमस अगर बात की जाए तो लिटमस पेपर का यूज़ हम ज़्यादातर अम्ल और क्षार की पहचान करने में यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि ये कलर इसका चेंज कर देते हैं। तो क्या बताया, अम्ल तथा क्षारक की पहचान करने के लिए सबसे सामान्य रूप से उपयोग में लाया जाने वाला सूचक या उपयोग में लाया जाने वाला प्राकृतिक सूचक क्या कहलाता है? लिटमस। लिटमस की वो लाइकेन या शैवाल से प्राप्त हुआ करता है। लिटमस जो है लाइकेन शैवाल से प्राप्त होता है। अब नॉर्मली आ जाता है कि लिटमस पत्र किसे कहता है, तो क्या बताएंगे? लिटमस विलयन के रूप में और कागज़ के रूप की पट्टियों के रूप में प्राप्त हुआ करता है। लिटमस जो है किस रूप में? एक तो विलयन के रूप में और कागज़ की पट्टियों के रूप में प्राप्त होता है। इन कागज़ की पट्टियों को ही लिटमस पत्र कहा जाता है। ओके, अच्छा लिटमस काम क्या करता है? लिटमस पत्र दो रंगों का होता है, कौन कौन सा? नीला व लाल, नीला और लाल। अम्ल जो होता है नीले लिटमस पत्र को कैसा करता है? लाल करता है, जबकि क्षार जो होता है लाल लिटमस पत्र को कैसा करता है? नीला कर देता है। ओके, आगे देखिए, अब बात आती है हल्दी। हल्दी भी एक प्रकार का सूचक है। हल्दी कैसी है? एक प्रकार का प्राकृतिक सूचक है। यह पीले रंग की होती है। कई बार आपने देखा होगा जब किसी सफ़ेद कपड़े पर सब्जी का दाग लग जाता है, जैसे खाने में हल्दी यूज होती है, जब कभी हमारे सफ़ेद कपड़े पर सब्जी का दाग लग जाता है और जब इसे साबुन से धोते हैं तो यह उस दाग के धब्बे को पूरा लाल कर देता है। जैसे कि हमारे शर्ट में क्या हुआ, सब्जी का दाग लग गया और मैंने उसे साबुन से धोया और जब धोया तो वो उतना एरिया पूरा रेड कर दिया उसने। अर्थात इससे क्या समझ में आया कि साबुन जो था वो क्षारीय प्रकृति का था और क्षार जो हो, होता है वो लिटमस को कैदा कर देता है या सूचक को लाल कर देता है। अम्ल के साथ हल्दी रंग में कोई परिवर्तन नहीं करती है। अम्ल के साथ अगर रिएक्ट कराया जाए तो हल्दी कोई चेंजमेंट नहीं करती है। क्षारक के साथ इसका रंग भूरा लाल हो जाता है। आया तो कपड़े का रंग कैसा हो जाता है? भूरा लाल हो जाता है। याद रहेगा, करिएगा। आगे तो आगे बात आती है आपकी संश्लेषित सूचक। नंबर एक क्या था? प्राकृतिक सूचक था, और नंबर दो क्या है? संश्लेषित सूचक है। तो क्या बताएँगे? ऐसे सूचक जो प्राकृतिक नहीं होते हैं, आपत्ति ये रासायनिक विधियों द्वारा बनाए जाते हैं। अर्थात ऐसे सूचक जो मानव निर्मित सूचक होते हैं उन्हें संश्लेषित सूचक कहते हैं, जैसे मेथिल ऑरेंज और फिनाल्फ्थलीन। क्या बताया? ऐसे सूचक जो मानव निर्मित सूचक होते हैं, जैसे कि मेथिल ऑरेंज और आपका फिनाल्फ्थलीन। इसका उपयोग अम्ल एवं क्षारक की जांच के लिए किया जाता है। ओके, आगे आता है नंबर तीन पे गंधीय सूचक। तो क्या बताएँगे? कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में बदल जाती है। कैसे पदार्थ? कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंध कैसी होती है? अम्लीय माध्यम में और होती है, क्षारीय माध्यम में दूसरी होती है। ऐसे पदार्थों को गंधीय सूचक कहा जाता है। क्या? कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंध अम्लीय माध्यम में अलग और क्षारीय माध्यम में अलग होती है, मतलब बदल जाती है। ऐसे पदार्थों को गंधीय सूचक कहा जाता है। जैसे कि हम देख लेते हैं प्याज देख लें, लौंग देख लें या तेल देख लें, इनकी अलग-अलग माध्यम में अलग-अलग गंध होती है। ओके, आगे देखिए, जैसे कि नेक्स्ट आता है आपका सार्वत्रिक सूचक। तो क्या बताएँगे? ऐसे सूचक जो विभिन्न रसायनों से बना हुआ मिश्रण होता है, या ऐसा सूचक जो विभिन्न रसायनों का बना हुआ मिश्रण होता है जो भिन्न भिन्न पीएच मान वाले पदार्थों के बारे में रंग परिवर्तन के द्वारा बनाया जाता है।
क्षारक या अम्ल। क्या बताया? सार्वत्रिक सूचक विभिन्न रसायनों का बना हुआ ऐसा मिश्रण होता है। कौन? सार्वत्रिक सूचक विभिन्न रसायनों का बना हुआ ऐसा मिश्रण होता है जो भिन्न भिन्न पीएच वाले पदार्थों के बारे में रंग परिवर्तन को बता देता है। क्षारक या अम्ल, चाहे वो कुछ भी हो। ओके, आगे आ जाता है लवण किसे कहते हैं। तो क्या बताएंगे? जब हम अम्ल और क्षार की अपक्रिया कराते हैं, किसकी किसकी? अम्ल और क्षार की। जब हम अम्ल और क्षार की अपक्रिया कराते हैं तो जल के साथ जो उत्पाद बनता है, जल के साथ जो ये उत्पाद बनता है उसे क्या बोलते हैं? लवण। जैसे अम्ल आपका एन ए सी एल है और क्षार आपका नहीं, एन अम्ल आपका एच सी एल है और क्षार आपका एन ए ओ एच है। जब रिएक्शन कराते हैं प्लस माइनस और प्लस माइनस, तो क्या बनता है? एन ए सी एल और एच टू ओ। जो एन ए सी एल आपका बना, ये एन ए सी एल जो बना, ये आपका क्या है? लवण है। क्या है? लवण है। ओके, तो एन ए सी एल जो बना वो क्या है? लवण। तो क्या बताएंगे? अम्ल और क्षार की जब अपक्रिया कराई जाती है तो जल के साथ जो उत्पाद बनता है उसे लवण कहते हैं। ओके, आगे देखिए, लवण के अगर गुण की बात करें तो क्या बोलेंगे? लवण ठोस अवस्था में मिलते हैं। नंबर एक, लवण जो होता है किसमें मिलता है? ठोस अवस्था में मिला करता है। नंबर दो, सामान्य जो लवण होते हैं वो उदासीन या न्यूट्रल होते हैं। नंबर तीन है, लवणों के जलीय विलयन विद्युत के सुचालक होते हैं। मतलब लवणों के जो जलीय विलयन होते हैं वो विद्युत के कैसे होते हैं? सुचालक हुआ करते हैं। तो लवण के गुण में पढ़ेंगे, लवण ठोस अवस्था में मिलते हैं, सामान्य लवण कैसे होते हैं? न्यूट्रल हुआ करते हैं। लवणों के जलीय विलयन विद्युत के सुचालक होते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, पॉप टेस्ट किसे बोलते हैं? अगर नॉर्मली आपसे पूछा जाए कि पॉप टेस्ट किसे बोलते हैं तो क्या बताओगे? हाइड्रोजन गैस से निहित परखनली के पास जब एक जलती हुई मोमबत्ती लाई जाती है तो पॉप की ध्वनि उत्पन्न होती है। क्या बताया? हाइड्रोजन गैस से निहित कोई परखनली है, मतलब ऐसी परखनली जिसमें हाइड्रोजन गैस भरी है और एक मोमबत्ती के पास अगर लाते हैं, क्या कोई परखनली है उसमें कौन सी गैस भरी है? हाइड्रोजन गैस। जब उसे हम मोमबत्ती के पास ले आते हैं तो पॉप की ध्वनि उत्पन्न हो जाती है। इसी टेस्ट को पॉप टेस्ट कहा जाता है। ओके, किस टेस्ट को? जब किसी परख नली में हाइड्रोजन गैस भरी हो और उसे जलती हुई मोमबत्ती के पास ले आए तो उसे पाप की ध्वनि उत्पन्न हो जाती है या पॉप की ध्वनि उत्पन्न होने लगती है, इसे ही पॉप टेस्ट कहा जाता है। आगे देखिए, आगे अगर बात करें तो अम्ल एवं क्षारक की धातु के साथ अपक्रिया, तो जो अम्ल होता है धातु के साथ अपक्रिया अगर देखें तो अम्ल जैसे एच सी एल है, ये धातु जेड एन है, इसके साथ अगर रिएक्शन करता है तो बेटा जेड एन जो होता है यहाँ पे आएगा, तो जेड एन की वैलेंसी टू और सी एल की वन, जब मल्टीपल करेंगे तो क्या बनेगा Z N C L two. तो क्या बनाता है यहाँ पे Z N C L two plus H two, जो कि उड़ जाता है। तो मतलब दो का क्या करोगे, मल्टीपल करोगे। तो अम्ल के साथ अगर क्रिया कराता है तो क्या बताओगे, अम्ल अम्लों के साथ या अम्ल एवं क्षारक की अपक्रिया, तो क्या बताओगे, अम्ल धातु के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन गैस निष्कासित करता है। ओके, जैसे कि इसमें बताया भी गया कैसे कि जो अम्ल है, अम्ल को एच सी एल बोलते हैं। ओके, और धातु आपकी जेड एन ली गई थी, तो जेड एन का जो चार्ज होता है वो प्लस टू होता है, सी एल पे जो चार्ज होता है वो वन होता है, चार्ज मतलब आवेश। ओके, तो क्या बनाता है, arrow Z N C L two और प्लस एच टू निष्कासित कर देता है। यहाँ पे दो का क्या कर देते हैं, मल्टीपल। फिर आगे आता है क्षारक के साथ धातु की अपक्रिया। क्षारक जैसे एन ए ओ एच है, इसके साथ धातु जिंक है, तो क्या बनाएगा, ये जो बनाता है लवण बनाता है sodium zincite, N A two Z N O two plus H two. ये याद रखिए, ये क्या है, सोडियम जिंकाइट है, इसे याद रखिएगा। ओके, आगे देखिए उदासीन, अगर नॉर्मली कोई पूछता है उदासीन, तो ऐसे पदार्थ जो लाल अथवा नीले लिटमस पत्र को रंग परिवर्तित नहीं कर देते हैं। कैसे? ऐसे पदार्थ जो लाल अथवा नीले लिटमस पत्र का रंग परिवर्तित नहीं कर पाते हैं उदासीन कहलाते हैं। मतलब वे पदार्थ जो लिटमस पत्र का रंग परिवर्तन नहीं कर पाते हैं उदासीन कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ ना तो अम्लीय होते हैं और ना ही क्षारीय। मतलब अगर रंग आप परिवर्तित नहीं कर पा रहे हैं, वो भी किसका, लिटमस पत्र का, तो आप ना क्षारीय हैं और ना अम्लीय हैं। जैसे नमक, नमक, नौशादर, calcium chloride, sodium carbonate, sodium bicarbonate. Okay, ये सभी क्या हैं, उदासीन, न्यूट्रल होते हैं। आगे आती है उदासीन अपक्रिया किसे बोलते हैं। ओके, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो अगर आप क्रिया बोलें उदासीन अपक्रिया किसे कहते हैं? तो क्या बताओगे? जब हम अम्ल और क्षार की परस्पर अपक्रिया कराते हैं, किसकी किसकी? अम्ल और क्षार की परस्पर अपक्रिया कराते हैं तो लवण तथा जल बनता है। क्या क्या बनता है? लवण तथा जल। इसी अपक्रिया को उदासीनीकरण अपक्रिया कहा जाता है। इसी अपक्रिया को क्या कहते हैं? उदासीनीकरण अपक्रिया। ओके, क्या बताओगे? जब हम अम्ल और क्षार की परस्पर अपक्रिया कराते हैं तो जल तथा लवण बनता है। इसी अपक्रिया को उदासीनीकरण अपक्रिया कहते हैं। जैसे अम्ल और क्षार अगर देख लें तो अम्ल आपका एच सी एल हो गया, क्षार आपका एन ए ओ एच हो गया। जब इसकी रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है? N A C L plus H two O. Okay, जो ये रिएक्शन है ये उदासीनीकरण अपक्रिया कहलाती है। कौन सी अपक्रिया? उदासीनीकरण अपक्रिया कहलाती है। ओके, ये अपक्रिया उदासीनीकरण अपक्रिया कहलाती है। आगे देखिए, जैसे कि नॉर्मली अगर देखा जाए प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार अगर संयोग करते हैं, कौन कौन से? प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार अगर संयोग करते हैं तो अम्लीय लवण और जल बनता है। कौन कौन बनता है? अम्लीय लवण और जल। तब विलयन का पीएच मान सात से कम होता है। जब दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार अगर संयोग करे और क्षारीय लवण बनता है, दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार अगर संयोग करेगा तो क्षारीय लवण और जल बनेगा, मतलब पीएच सात से ज़्यादा है। जब प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार प्रयोग करे तो पीएच मान उदासीन रहेगा, चूँकि दोनों प्लस माइनस होकर कट जाएंगे, उदासीन लवण बनेगा। जब दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षारक यूज करें तो विलयन का पीएच सात होगा और उदासीन लवण बनेगा, जल बनेगा। ओके, तो गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आगे के लिए टेक केयर।